हेलो बच्चों बच्चों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं आज आपको दीपावली पर निबंध लिखना सिखा रही हूँ। यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखो बच्चों, मैं आपको कुछ पॉइंट्स बता रही हूँ। उन पॉइंट्स को ध्यान में रखते हुए आपको निबंध लिखना है। यदि आप किसी भी त्यौहार पर निबंध लिख रहे हो, जैसे होली पर या दिवाली पर या रक्षाबंधन पर, तब आप उन पॉइंट्स को ध्यान में रख के निबंध लिखिए। आपको बहुत आसान हो जाएगा निबंध लिखना। जैसे कि फर्स्ट पॉइंट है हमारा प्रस्तावना। तो आपको प्रस्तावना में क्या लिखना है, जैसे अगर हम दिवाली पर निबंध लिख रहे हैं तो दिवाली हिंदुओं का त्यौहार है। इस तरह से प्रस्तावना में आप दो से तीन लाइन लिख सकते हो। फिर उसके बाद लिखिए कब मनाया जाता है। कोई भी त्यौहार जिस पर आप निबंध लिख रहे हो वो कब मनाया जाता है। फिर लिखिए क्यों मनाया जाता है, क्योंकि हर त्यौहार को मनाने के पीछे कोई ना कोई रीज़न, कोई ना कोई कारण ज़रूर होता है जिसकी वजह से वह त्यौहार मनाया जाता है। तब आप लिख दीजिए कि क्यों मनाया जाता है, उसका रीज़न लिख दीजिए। और उसके बाद लिखिए कैसे मनाया जाता है, क्योंकि त्यौहार को मनाने का एक तरीका होता है ना, जैसे दिवाली के दिन हम दीपक जलाते हैं, फटाके जलाते हैं, तो इस तरह से लिख दीजिए। और लास्ट में लिख दीजिए त्यौहार की सीख। हर त्यौहार कोई ना कोई सीख, लेसन हमें अवश्य देता है, तो आप लास्ट में दो से तीन लाइन में त्यौहार की सीख लिख दीजिए। अगर आप इन पॉइंट्स को ध्यान में रख के निबंध लिखेंगे तो आपको निबंध लिखना बहुत आसान हो जाएगा। हम किसी भी त्यौहार पर इस तरह से अच्छे से निबंध लिख सकते हैं। अब मैं अपना निबंध शुरू कर रही हूँ। दीपों की अगणित अवली से अंधकार का हुआ नाश, बच्चों ने फुलझड़ियाँ छोड़ी, चारों ओर हुआ प्रकाश। दीपावली हिंदुओं का प्रमुख त्योहार है। दीपावली को दिवाली भी कहा जाता है। दीपावली का अर्थ होता है दीपों की अवली या पंक्ति। यह पर्व कार्तिक मास की अमावस्या को मनाया जाता है। यह त्योहार पाँच दिनों तक धूमधाम से मनाया जाता है। इसी दिन श्री राम रावण का वध करके चौदह वर्षों के बाद अयोध्या लौटे थे। अयोध्या वासियों ने उनके आने की खुशी में अपने घरों पर दीपकों का प्रकाश किया था। तभी से दीपावली की परंपरा चली आ रही है।
दीपावली की रात्रि की शोभा देखते ही बनती है। बाजारों में खूब चहल पहल होती है। चारों ओर मोमबत्तियाँ, दीपकों और बल्बों का प्रकाश जगमग जगमग करता है। बच्चे फुलझड़ी पटाखे चलाते हैं। लोग अपने मित्रों और रिश्तेदारों के घर मिठाई, उपहार आदि भेजते हैं। रात्रि में लक्ष्मी पूजन किया जाता है। दीपावली के दो दिन पूर्व धनतेरस और एक दिन पहले छोटी दीपावली मनाई जाती है। इसी दिन श्री कृष्ण भगवान ने नरकासुर का वध किया था। दीपावली का त्योहार हमें स्वच्छता, संपन्नता और उल्लास का संदेश देता है। यह त्योहार अंधकार पर प्रकाश की विजय का त्योहार है। आशा करती हूँ आपको समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।